hello doston, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक सनसुई का ओरिजिनल टीवी आया है। दोस्तों ये सनसुई का अल्ट्रा स्लिम टीवी है, इसका मेन पीसीबी भी ओरिजिनल पीसीबी है। तो दोस्तों इसमें फॉल्ट यह है कि ये जो है ना स्टैंड बाई जो है रिलीज नहीं हो रहा है, इसका बटन वगैरह सभी जो है टूट गया है। और दोस्तों ये जो है रिमोट इसमें वर्क नहीं कर रहा है। दोस्तों देखिए हमारा जो है स्टैंड बाई लाइट इसमें जल गया है, लेकिन दोस्तों ये जो है रिमोट से जो है प्रेस करने पर जो है कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्टेप बाय स्टेप जो है किस प्रकार जो है इस फॉल्ट को जो है रिपेयरिंग करेंगे मैं आप लोग को दिखाऊंगा, ठीक है। दोस्तों देखिए मेरे पास एक सनसुई का रिमोट है। देखिए दोस्तों काम भी कर रहा है अच्छे से, लेकिन दोस्तों देखिए मैं इसमें जो है प्रेस कर रहा हूँ लेकिन ये जो है वर्क नहीं कर रहा है। देखिए मैं इसका जो है स्टैंड बाई पावर की भी प्रेस कर रहा हूँ, लेकिन हमारा जो है कुछ भी जो है स्टैंड बाई रिलीज वगैरह कुछ भी नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इसको जो है देखिए बैक साइड से भी करने से कुछ भी इसमें रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसको जो है खोलेंगे, क्या प्रॉब्लम है स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को दिखाऊंगा। दोस्तों उसका कहना है कि ये जो है किसी दूसरे इलेक्ट्रीशियन के पास ले गया था, लेकिन वहाँ से भी ये जो है रिपेयरिंग नहीं हुआ है। तो चलिए इसको जो है पीसीबी को निकालते हैं। तो चलिए दोस्तों इसका जो है पीसीबी को जो है ओपन करेंगे, ओपन करके जो है देखेंगे। दोस्तों मैं जो है एसी जो है हटा चुका हूँ और देखिए इसका जो है सभी जैक वगैरह को निकाल लेंगे, फिर देखेंगे दोस्तों इसका आईआर कनेक्शन में वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है सभी जो है सॉकेट जो है स्पीकर वगैरह का जो है सॉकेट डिवीजन कॉइल का निकाल चुका हूँ। और दोस्तों ये देखिए ये जो है हमारा सनसुई टीवी का ओरिजिनल पीसीबी है। दोस्तों देखिए इसमें इसमें देखने से ही पता चल रहा है दोस्तों, देखिए इसमें आईआर नहीं लगा है। लगता है दोस्तों दूसरे इलेक्ट्रीशियन जो है रिपेयरिंग करने के लिए लेके गया था वो जो है निकाल लिया है लगता है। देखिए दोस्तों इसमें आईआर लगना था यहाँ पे, जो कि रिमोट को जो है सेंस करता है, लेकिन इसमें आईआर नहीं लगा है। तो दोस्तों पहले तो इसका जो है पावर सप्लाई वगैरह कुछ भी चेक नहीं करेंगे, क्योंकि स्टैंड बाई हमारा लाइट आ रहा है। तो इसमें एक आईआर जो है लगा के देखेंगे।
दोस्तों देखिए मेरे पास आईआर है सेम लेग का उसका। देखिए दोस्तों ये वाला आईआर इसमें लगेगा। दोस्तों मेरे पास जो है बहुत सारा आईआर है, लेकिन इसमें जो दोस्तों यही वाला आईआर जो है इसमें फिट बैठेगा। तो दोस्तों अगर आप जो है नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखना इसी प्रकार इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए। और दोस्तों बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके रखना ताकि न्यू वीडियो जैसे भी डालूँ मैं आप लोग को जो है तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए दोस्तों मैं इसको क्या करूँगा, इसको लगाता हूँ वहाँ पे। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है प्रॉपर जो है सोल्डरिंग कर चुका हूँ। अब इसमें देखेंगे इसको जो है सही तरीके से लगा के अगर हमारा आईआर वर्क करता है। दोस्तों अगर हमारा आईआर वर्क करता है तो हम जो है कुछ भी छेड़खानी नहीं करेंगे, और अगर आईआर जो है वर्क नहीं करता है उस केस में हम जो है इसका दूसरा फॉल्ट भी देखेंगे क्या किस वजह से नहीं आ रहा है, उसका वोल्टेज जो है बारी बारी से चेक करेंगे। तो दोस्तों इसको मैं जो है अच्छे से लगा देता हूँ, इसका जो है स्पीकर सॉकेट वगैरह, लेफ्ट राइट स्पीकर सॉकेट तो इसका जो है मैं लगा देता हूँ। दोस्तों इसमें क्या होता है, ये जो Sansui का है इसमें दोस्तों जैसे ही स्टैंड बाई रिलीज होता है उसके बाद इसका जो है डिवर्जन कॉइल जो है ऑन होता है, क्योंकि रिले प्रोटेक्शन के द्वारा डिवर्जन कॉइल को जो है सप्लाई दिया गया है। तो चलिए इसको जो है लगाते हैं। दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे जो है सीरीज बोर्ड है हमारा। दोस्तों यहाँ पे मेरा सीरीज बोर्ड है, इसलिए जो है ये हमारा जो है सीरीज को ग्लो करा देगा, ये जो है ऑन नहीं होगा टीवी हमारा। दोस्तों चलिए लगा के देखते हैं हमारा जो है सीरीज जो है बंद होता है कि नहीं होता है। अगर हमारा सीरीज जो है बंद होगा तो हमको आइडेंटिफाई करना है कि ये हमारा जो है रिमोट वगैरह प्रॉपर जो है वर्क कर रहा है, फिर उसको जो है हम जो है डायरेक्ट लाइन में चालू करके देखेंगे। दोस्तों तो मैं जो है सेलेक्ट कर चुका हूँ Sansui, और देखिए दोस्तों रिमोट प्रेस करने से हमारा सीरीज जो है ग्लो हो रहा है, इसका मतलब है कि हमारा रिमोट जो है वर्क कर रहा है। तो इसको दोस्तों पैक करेंगे, पैक करने के बाद जो है मेन लाइन पे लगा के देखेंगे कि हमारा एक ही बार में जो है रिमोट प्रेस करने से ऑन होता है कि नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों इसको मैं क्या करूँगा, इसको जो है पैक करके आप लोगों से, आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है प्रॉपर जो है पैक कर चुका हूँ। अब देखिए मैं इसको जो है लाइन भी दे चुका हूँ और स्टैंड बाई लाइट भी हमारा जो है ग्लो हो चुका है। और चलिए जो है इसको मैं क्या करूँगा, रिमोट से जो है प्रेस करूँगा पावर की। देखिए दोस्तों मैं जो है रिमोट प्रेस किया, हमारा स्टैंड बाई रिलीज हो गया है।
देखिए दोस्तों दो बार ब्लिंक करेगा फिर उसके बाद जो है इसका पिक्चर आ जाएगा। देखिए हमारे स्टैंड बाई लाइट आ गया। देखिए दो बार ब्लिंक किया फिर हमारा जो है पिक्चर आ गया। दोस्तों देखिए ये भी लिखा आ गया है, पिक्चर पे कुछ भी मतलब फॉल्ट नहीं है, प्रॉपर जो है इसका ब्लू कलर आ गया है। देखिए रिमोट प्रेस करने से भी हमारा जो है सभी जो है वर्क कर रहा है। तो दोस्तों अगर इसमें मतलब जो दूसरा इलेक्ट्रीशियन था वो जो है इसका आईआर सेंसर को जो है निकाल लिया था रिसीवर को। दोस्तों इसका देखिए, चलिए इसको जो है स्टैंड बाई मोड पे भी ले जाके देखेंगे। दोस्तों अगर आपको जो है जैसे कि किसी भी टीवी का रिमोट नहीं मिलता है तो उस केस में ये वाला रिमोट जो है काम आता है। इसमें चार पांच रिमोट हैं जो कि आप जो है सेलेक्ट करके जो है उसका रिमोट चला सकते हो। दोस्तों चलिए मैं इसको जो है स्टैंड बाई ऑफ करता हूँ और फिर उसके बाद जो है स्टैंड बाई रिलीज करके देखेंगे। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है प्रेस कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों स्टैंड बाई जो है प्रेस करने से हमारा जो है पूरी तरीके से जो है स्टैंड बाई मोड पे चला गया है। और देखिए जैसे ही मैं इसको जो है प्रेस करता हूँ, देखिए फिर स्टैंड बाई जो है रिलीज़ हो गया। दोस्तों हमारा जो है प्रॉपर वर्क कर रहा है। दोस्तों देखिए दो बार ब्लिंक करके जो है हमारा जो है ऑन हो गया। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। पुराना वीडियो देखते रहिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना।